Hello, good morning all dear student, how are you? We are studying Jharkhand Board 2021 board exam, so most important MCQs. आज अब हम लोग झारखंड बोर्ड बीस इक्कीस में होने वाले एग्ज़ाम क्वेश्चन को एक नज़र से, एक झलक से देखने के आप सब प्रयास करेंगे और मैं आपके साथ हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप नोटबुक खोलकर आप इसे अभ्यास करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ये काफ़ी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है परीक्षा के दृष्टिकोण से। ये झारखंड बोर्ड मैट्रिक एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज हम पार्ट टू फिजिक्स का आज हम क्लास शुरू करते हैं, तो मेरे साथ बने रहिए। देखिए क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि आँख के रंगीन भाग को क्या कहते हैं। तो आँख के रंगीन भाग को क्या कहते हैं, ये आपका क्वेश्चन है। तो ये MCQ क्वेश्चन में चार ऑप्शन रहेगा, जिसमें से एक क्वेश्चन ऑप्शन आपको उठा के सही करना है। तो इस ऑप्शन में वन ओनली वन क्वेश्चन हम आंसर के साथ दे रहे हैं, तो समझने का प्रयास करेंगे। तो आँख के रंगीन भाग को क्या कहते हैं, तो आइरिस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, रेटिना से जुड़े दो तंतुओं के नाम लिखे। रेटिना से जुड़े दो तंतुओं के नाम लिखें तो उसका आंसर होगा छड़नुमा एवं शंकुनुमा। ये अति लघुत्तरीय क्वेश्चन और MCQ क्वेश्चन दोनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निकट दृष्टि दोष को किस लेंस से दूर किया जाता है। तो निकट दृष्टि को दूर करने के लिए हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, इस चीज़ को याद रखिएगा। निकट दृष्टि दोष को दूर दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं, अवतल लेंस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीर्घ दृष्टि दोष को किस लेंस से दूर किया जाता है, तो आंसर होगा उत्तल लेंस का, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, अवतल लेंस के चश्मे का उपयोग करके किस दृष्टि दोष को दूर किया जाता है, तो आंसर होगा निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का ही प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तल लेंस के चश्मे का उपयोग करके किस दृष्टि दोष को दूर किया जाता है। अगर हम उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं तो यानी उस व्यक्ति में किस तरह की डिसेबिलिटी दिखाई पड़ती है, तो वो व्यक्ति दीर्घ दृष्टि दोष से ग्रसित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत धारा का मात्रक क्या है, तो इसका मात्रक क्या है, एम्पियर। पुनः एक बार सरसरी नज़र से आप देख सकते हैं कि क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है। झारखंड बोर्ड बीस इक्कीस MCQ question physics, ये पार्ट टू है। पार्ट वन अगर आप नहीं देखे हैं तो उसको जाके देख सकते हैं, वीडियो अपलोड की गई है। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इसको सरसरी नज़र से देख सकते हैं। फिर पुनः नेक्स्ट क्वेश्चन आपको हम बताने के तैयार हैं, तो मेरे साथ बने रहें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
क्वेश्चन दिया हुआ है कि वि क्या है, आप देख सकते हैं क्वेश्चन दिया हुआ विभव का मात्रक क्या है, तो answer होगा वोल्ट। विभव और विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है, इस चीज़ को याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत धारा मापने वाले यंत्र का नाम क्या है, उसका नाम लिखना है, तो उसको हम नाम क्या लिखते हैं, एमीटर नाम लिखते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभवांतर मापने वाले यंत्र के नाम बताइए, तो क्या नाम होता है, वोल्ट मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोध का मात्रक क्या है, तो प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं क्या दिया हुआ है, ओम किस राशि का मात्रक है, तो ओम जो है वो किस राशि का मात्रक है, इसको देखेंगे तो वो प्रतिरोध का मात्रक होता है। दूसरा क्वेश्चन है, जूल प्रति कूलम को क्या कहते हैं, जूल प्रति कूलम को क्या कहते हैं, तो वोल्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी रहती है, चिप्स जो हम लोग खाते हैं, रिंग खाते हैं, उसमें कौन सी गैस भरी रहती है, तो उसमें नाइट्रोजन गैस भरी रहती है, इस चीज़ को याद रखिएगा। क्वेश्चन है, उपचयन अपचयन का अभिक्रिया का दूसरा नाम क्या है, तो उस अभिक्रिया का नाम लिखना है, तो ये रेडॉक्स अभिक्रिया की कही जाती है, और रेडॉक्स अभिक्रिया में उपचयन और अपचयन दोनों क्रिया साथ होता है। ये आप देख सकते हैं पुनः एक बार इसको सरसरी नज़र से क्या दिखाई दे रहा है, विभव का मात्रक क्या है, तो answer होगा वोल्ट। विभवांतर का मात्रक क्या है, वोल्ट होगा। विद्युत धारा मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, यंत्र को क्या कहते हैं या क्या नाम दिया जाता है, तो इसका answer होगा एमीटर। दूसरा क्वेश्चन है, विभवांतर मापने वाले यंत्र के नाम बताइए, तो वोल्ट मीटर होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोध का मात्रक क्या है, तो ओम होगा। और उसका ओम किस राशि का मात्रक है, तो प्रतिरोध का मात्रक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूल प्रति कूलम को क्या कहते हैं, तो वोल्ट कहते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन है, चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी रहती है, तो नाइट्रोजन गैस रहती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतिम में, उपचयन अपचयन अभिक्रिया का दूसरा नाम क्या होता है। तो कमेंट में आपको एक क्वेश्चन दे रहे हैं, उसको लिखना है कि रेडॉक्स अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, इसका आप जवाब करेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना ना भूलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, good bye.